क्लास टेन के छात्रों को मैंने पिछले दिनों में माध्य बताया, आज मैं उन्हें बहुलक बताऊंगा। जी हाँ, बहुलक कैसे ज्ञात करेंगे हम किसी भी आंकड़ों का बहुलक। तो सबसे पहले जो आप आंकड़े आपको दिए गए होंगे, जो सारणी आपको दी गई होगी, उसमें आप ज्ञात कीजिएगा कि बहुलक वर्ग कौन सा है। अब ये बहुलक वर्ग होता कौन है, तो सबसे पहले देखना है आपको कि बारंबारताओं में सबसे अधिक बारंबारता किसकी है। सबसे अधिक बारंबारता यहाँ पर तेईस दिख रही है और वो किसकी है, पैंतीस और पैंतालीस। पैंतीस पैंतालीस का जो वर्ग है वो यहाँ बहुलक वर्ग हो गया। इसके बाद सबसे पहले हम लोग जानेंगे एल। कुछ मानक है यहाँ सूत्र के अनुसार जिन्हें हमें जानना है। सबसे पहले एल होता है, फिर F one, F zero, F two और एच। ये टोटल आप जो देख पा रहे हैं टोटल पांच चीज़ें हैं, इन्हें हमें जानना होगा कि ये सभी होते क्या हैं। अभी हम इनके बारे में विस्तार से जानते हैं। तो एल जो आप देख पा रहे हैं ये होता है बहुलक वर्ग की निम्न सीमा। जी हाँ, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा को एल से दर्शाया जाता है। अब आप देखिए बहुलक वर्ग कौन सा है, पैंतीस और पैंतालीस। जो कम आकर सबसे कम होते हैं यहाँ पर उसे बोलते हैं हम निम्न सीमा और अधिक वाले को बोलते हैं ऊपरी सीमा। निम्न सीमा कितना है, पैंतीस। उसके बाद एफ वन, एफ वन किसे कहेंगे हम, तो याद रहे कि बहुलक वर्ग की जो बारंबारता होती है, हम बहुलक वर्ग की कौन सा है, पैंतीस से पैंतालीस और इसकी बारंबारता है तेईस। तो यहाँ पर लिखेंगे बहुलक वर्ग की बारंबारता, जी हाँ एफ वन, और यह कितना है, तेईस। फिर आता है एफ जीरो। एफ जीरो क्या होता है, तो बहुलक वर्ग के बारंबारता के ठीक पहले, बहुलक वर्ग के बारंबारता के ठीक पहले कौन सा है, इक्कीस। तो ये कितना हो गया, इक्कीस। ये क्या था, बहुलक वर्ग की बारंबारता के के ठीक पहले, ये होता है एफ जीरो, ये हो गया इक्कीस। फिर आता है एफ टू। किसे कहेंगे हम एफ टू, तो बहुलक वर्ग की बारंबारता के ठीक बाद, जस्ट इसके उल्टे कह सकते हैं हम लोग, बहुलक वर्ग की बारंबारता के ठीक बाद उसे कहेंगे हम एफ टू, और वो कितना है, फोर्टीन। अब आता है एच, इसको बोलते हैं हम लोग वर्ग माप। अब ये वर्ग माप क्या होता है, तो वर्ग अंतरालों के बीच की कितनी दूरी है, कितना का अंतराल है उनमें, वही कहलाता है वर्ग माप। और वो कितने का अंतराल है, दस का अंतराल है सभी जगहों पर।
तो बहुलक का सूत्र जो है दसवीं कक्षा में जो हमें पढ़ना है बहुलक का सूत्र, वो है L plus F one minus F zero by two F one minus F zero minus F two into H. यही सूत्र है बहुलक का। अब हम सभी मानों को यहाँ बैठाते हैं। सबसे पहले एल का जो मान है पैंतीस plus F one minus F zero, F one का मान है तेईस और एफ जीरो का मान है इक्कीस बाय टू इंटू तेईस, एफ वन का मान था minus F zero, F zero है इक्कीस और फिर है एफ टू, एफ टू है फोर्टीन इंटू एच, एच का मान दस, पैंतीस वही रहा, प्लस करेंगे इसे हम घटाएंगे टू, तेईस दूना छियालीस और ये दोनों साथ में जुड़ जाएंगे, टोटल हो गया ये पैंतीस इंटू टेन, पैंतीस प्लस टू टेन जा ट्वेंटी बाय, इसे हम आराम से डिवाइड कर घटा देते हैं, यहाँ नौ बच गया, सॉरी इलेवन। अब हम इलेवन से ट्वेंटी में डिवाइड करते हैं, हमारा मान आता है, ये पूरी तरह से शायद नहीं कटेंगे, जी हाँ ये पूरी तरह से नहीं कटेंगे, ये कंटिन्यू चलता जाएगा। पॉइंट के बाद हमें एक मान तक जाना है, thirty five plus one point eight लगभग ये जोड़ कर आएगा थर्टी सिक्स पॉइंट एट। इसी सवाल में ये 14.2 का पहला सवाल है, इसमें बहुलक के साथ साथ आपको माध्य भी ज्ञात करने को कहा गया है, मगर मैंने आपको पिछली क्लास में माध्य बताया है, तो मैं उम्मीद करता हूँ उसी के आधार पर आप यहाँ पर ये लैंडस्केप मोड दिया हुआ है, आप इसे पोर्ट्रेट मोड में लिख करके एक्स आई और एफ आई एक्स आई निकाल करके आप माध्य निकाल सकते हैं। मैंने आपको यहाँ ये पूरा बहुलक का एक सॉल्यूशन दिया है, इसी के आधार पर 14.2 के सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। आपके पास किताबें हैं, आप उनसे आसानी से बना सकते हैं। धन्यवाद।